अलो दोस्तो नए वर्ष की आप सभी को हर्दिक सुब कामना है नए वर्ष आप सभी के जीवन में खुशियां लेकर आए हमेशा आप मुस्कराते रहे हसते रहे मस्त रहे तो नया साल जो आता है हम लोग सब कुछ ना कुछ नया करने की सूचते हैं कुछ नया करें इस वर्ष आप सभी लोग हमारे साथ मिलकर की एक काम जरूर नया करिएगा वो नया काम यह है मैं आप लोगों प्रेस करूंगा जूट बोलने पर कि मतलब जूट किस से बोलना चाहिए किस से नहीं बोलना चाहिए आप जूट मम्मी से बोलते हो पापा से बोलते हो दोस्तों से बोलते हो दुनिया में जितने लोग मिलते जूट बोलते रहते हैं तो यह कोई गलत बात नहीं आप जूट बोलो क्योंकि situation ऐसी होती है वो चीजें कुछ ऐसी बात हो जाती है जहां पर जूट बोलना जरूरी होता है अगर आप वहाँ सच बोल रहे हो तो आपका भी नुक्सान होता कहीं दूसरे का भी नुक्सान होता तो आप जूट बोलिए मम्मी से बोलते हो बोलो क्योंकि जूट नहीं बोलोगे तो हो सकता पढ़ जाएगी दो चार तो उससे हमें बचना है पापा को अगर हम जूट नहीं बताते हैं तो पापा के जूटे खाने पढ़ेंगे डाट सुननी पढ़ेगी जूट बोल दो बच जाओगे लेकिन दुनिया में एक ऐसा इंसान है जिससे आप कभी जूट नहीं बोलिएगा वो इंसान है आप यहनी कि आप अपने आप से कत्ताई जूट मत बोलो कभी भी जो भी है अगर आपने गलत किया अपने आप से एकसेप्ट कर लो गलत हाँ मैंने गलत किया अपने लेविल पर आप अगर अपने आपको कुछ भी सजा देना चाहते हो दे सकते हो कोई नहीं देखता कोई नहीं जानता तो दुनिया में सिर्फ एक आप हो जिससे आप जूट नहीं बोलिएगा और यदि आप ऐसा कर पाते हैं तो यू आर ग्रेट परसन इन दे वर्ल आप दुनिया के सबसे महान व्यकती हैं तो मेरा यहीं मानना है कि आप सब लोग मेरा ऐसा मानना है मैं अपने आप से जूट नहीं बोलता हूँ मैं सब के सामने जूट बोलता हूँ सबसे जूट बोल देता हूँ बट अपने आप से नहीं बोलता हूँ आज से आप लोग भी जूट मत बोलिएगा बहुत आगे जाओगे और आपके अंदर जैसे जूट बोलने वाली दूसरों समने बात करी जिस दिन आप अपने आपसे जूट बोलना बंद कर दोगे आप सामने वालों से भी उसी तरह भी हैप करोगे जैसे अपने आपसे कर रहे होते हो और सामने वालों को आपकी आँखों में दिख जाएगी सच्चाई कि हाँ आप जोट नहीं बोल रहे हो चाहे लॉंग टर्म हो चाहे वो सट टर्म के लिए हो बहुत बहुत धन्यवाद थैंक यू